Hello my dear students, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Angreji Academy में। दोस्तों आज देखिए जिस तरह से हमने यहाँ पर लिखा है Parts of sentence, जिसको हम क्या बोलेंगे, एलिमेंट्स ऑफ sentence क्या होते हैं, इनके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे। पहले जो videos थे उनके बारे में हमने किसका आइडेंटिफिकेशन पढ़ा, पार्ट्स ऑफ स्पीच का पढ़ा। पार्ट्स ऑफ स्पीच अलग होते हैं, Parts of sentence अलग होते हैं। तो देखिए आज हम बात करेंगे Parts of sentence को या फिर एलिमेंट्स ऑफ sentence की बात करेंगे, जिनको हम बोलेंगे S V O C A, right, S V O C A. सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूं कि ये S O S V O C A होता क्या है। एस फॉर सब्जेक्ट, क्या हुआ, S for subject, V for verb, O for object और C stands for complement. Okay, C stands for complement. Complement की दो मीनिंग होती हैं, एक होता है C O M P L I M E N T, complement. हम किसी की प्रशंसा करते हैं, प्रेज करते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगा, आपने कमेंट किया, इट मीन्स आपने कॉम्प्लीमेंट किया, प्रशंसा की। ओके गाइस, यहां पर आता है स्पेलिंग में ई, इट मीन्स कॉम्प्लीमेंट। अब यहां पर हम बात करेंगे C stands for complement and A stands for adverbial, जिसको बोल सकते हैं एडजंक्ट बोल सकते हैं। क्लियर हो भाई? यहां पर ए स्टैंड्स फॉर एडवर्बियल, वहां पार्ट्स ऑफ स्पीच में क्या था, एडवर्ब, और इसको हम एडवर्बियल क्यों कहते हैं इसकी चर्चा हम डिटेल से करेंगे। तो S V O C A जिस तरह से एक sentence होता है उसके अंदर पार्ट्स ऑफ स्पीच है, नाउन है, प्रोनाउन है, वर्ब है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, एवरीथिंग। ओके, उसी तरह से हमारा क्या हुआ, पार्ट्स ऑफ जो sentence होता है, एलिमेंट्स ऑफ sentence होता है, उसमें क्या क्या होता है, सब्जेक्ट होगा, उसमें वर्ब होगी, उसमें ऑब्जेक्ट होगा, उसमें सी फॉर कॉम्प्लीमेंट होगा, ए फॉर एडवर्बियल होगा। क्लियर है भाई? अब हम ओके, हम बात करेंगे सबसे पहले सब्जेक्ट की। हम बात करेंगे सब्जेक्ट की बात करेंगे। देखिए सब्जेक्ट जो होता है वो क्या हो सकता है, नाउन भी हो सकती है, वह प्रोनाउन भी हो सकता है, वह जेरंड भी हो सकता है, वह इन्फिनेटिव भी हो सकता है।
Okay, हमारा जो सब्जेक्ट होता है, जो एक्शन को परफॉर्म करता है, जो वर्ब को यूज करता है, उसको हम क्या बोलेंगे? सब्जेक्ट बोलेंगे। क्लियर है? नाउन भी हो सकती है वह। जैसे मैं ये कहूं कि Ravi goes to school, Ravi goes to school, ये क्या हुआ? नाउन हुई। ही सिंग्स ए सॉन्ग, ये क्या हुआ? प्रोनाउन हुआ। क्लियर है? जिरन क्या होता है? मेरे जो पहले वीडियो जो हैं, जिरन है, पार्टिसिपल है, नॉन फाइनाइट वर्ब वाला जो है टॉपिक है, उस पर हमने पढ़ा था। जिरन होता है, जैसे मैं कहूँ teaching, teaching is my good habit, is my good habit. Okay, तो टीचिंग है वो यहाँ सब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट है तो ये क्या है? जेरंड है। समझ आया दोस्तों? इन्फिनेटिव मैंने आपको पहले बताया था कि जो जीरन होती है वो सब्जेक्ट का काम भी करती है और ऑब्जेक्ट का भी करती है। अब बात आई हमारी टू इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव बात आई तो इन्फिनेटिव देखिए, to teach, to teach is my good habit, my good habit. Okay guys, यहां आपको क्या ध्यान में रखना है कि जो सब्जेक्ट होता है वह क्या हो सकता है? नाउन हो सकती है, हमारी प्रोनाउन हो सकता है, जेरंड हो सकती है, इन्फिनिट हो सकती है, और क्या हो सकता है? एक Phrase भी हो सकता है। क्या हो सकता है भाई? Phrase. Phrase मीन्स क्या होता है? एक ग्रुप ऑफ वर्ड, एक ग्रुप ऑफ वर्ड। जैसे मैं ये कहूं कि a lame boy, a lame boy, ये, ये क्या हो गया? Phrase हो गया ये, because a group of word is called phrase. Phrase हो गया। A lame boy is walking there, is walking there, तो ये हमारा सब्जेक्ट हो गया जो एक्शन को क्या करता है? परफॉर्म करता है। मैं ये कहूं भाई क्लोज भी हो सकती है, यहां अपन किसको नाम ले? Phrase की जगह हम क्लोज भी बोल सकते हैं, ठीक है। Phrase oblique clause, clause भी हमारा क्या हो सकता है? जैसे मैं कहूं कि H O N E S T Y, honesty is the best policy, Honesty is the best policy is known to me. देखना गाइस कितनी अच्छी बात है, कितनी इजी वे में आपको बता रहा हूं मैं कि हमारा जो सब्जेक्ट हो सकता है ये पूरा का पूरा ये क्या हो गई भाई, क्लोज हो गई। क्लोज और Phrase जानना बहुत जरूरी है आपके लिए, बिकॉज क्लोज क्या है, Phrase क्या है, ये एक बार समझ आ जाएगा, उसके बाद में हर चीज इजी हो जाएगी। हमारा जो वीडियो है उसमें देखना क्लोज और Phrase के बारे में। अभी मैंने बोला कि हमारा जो सब्जेक्ट होता है वो नाउन हो सकता है, प्रोनाउन हो सकता है, जेरंड हो सकता है, इन्फिनेटिव हो सकता है, Phrase हो सकता है, क्लोज हो सकता है। यहाँ पे हमारी क्लोज हो गई, देखिए पूरा सब्जेक्ट है इसमें। Honest is the best policy, यहां से ये सब्जेक्ट है, उसके बाद में ये वाला बाकी का पार्ट है। क्लियर हुआ भाई? समझ ध्यान में रखना कि सब्जेक्ट जो होता है वो अलग-अलग तरीके से परफॉर्म करता है। अब हमारी जो बात आती है वो आती है वर्ब की। देखिए वैसे तो वर्ब में हमने क्या पढ़ा था, finite verb, non finite verb, वो एक separate matter, that is that was the separate matter. यहां पे हम बात करेंगे वर्ब की, element of sentence में, अ, जो है उसकी बात करेंगे, फाइनाइट वर्ब की बात करेंगे। देखिए आपको ध्यान में रखना कि जो वर्ब होती है ना, वर्ब वो कई प्रकार की हो सकती है। Main verb, helping verb, modal auxiliary verb, समझ रहे हो ना। फिर उसके बाद में फाइनाइट वर्ब। जो चीज ये एक अलग चीज है, जो चीज हमें सीखनी है, जो चीज हमें जाननी है वो क्या है कि वर्ब होती है ना, there are two kind of verb, transitive, intransitive, transitive, intransitive. यहां पर element of sentence हैं, उनके अंदर सब्जेक्ट के बाद में जो आती है V stand for verb, it means there are two type of verb, transitive and intransitive. देखिए सबसे पहले हम देखते हैं इन जो है हमारी जो ट्रांजिटिव वर्ब है उसके बारे में देखते हैं। ट्रांजिटिव वर्ब ऐसी वर्ब जो क्या लेती है, ऑब्जेक्ट लेती हो। क्या लेती हो भाई, ऑब्जेक्ट लेती हो। समझ आया? The verb which takes object. आप ऑब्जेक्ट को कैसे पहचानोगे? व्हाट से क्वेश्चन करोगे, किससे? वर्ब से। किससे करोगे? वर्ब से। जैसे मैं ये कहूं, सीधी सी बात है, राहुल, ये हुआ राहुल ईट्स एन एप्पल। ये वर्ब अपने आगे क्या ले रही है? ऑब्जेक्ट ले रही है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? ट्रांजिटिव वर्ब बोलेंगे। क्लियर है? दूसरी चीज हमारा क्या आता है? इंट्रांजिटिव।
इंट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है? The verb which doesn't take any object. जैसे he goes to school, he laughs, they sleep, वे सोते हैं। ही लाफ्स, वह हंसता है। ही गोज टू स्कूल, वह स्कूल जाता है। ये वर्ब अपने आगे कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं ले रही है। वर्ब से क्वेश्चन करके देखिए वाट का, यहां पर देखिए ही राहुल इट्स व्हाट, क्या खाता है? एप्पल खाता है। ही गोज, क्या जाता है? कभी जवाब आया? ही लाफ्स, क्या हंसता है? भाई क्यों हंस रहे हो, रीजन तो पता हो सकता है, बट क्या हंसता है you don't know. They sleep, क्या सोता है? समझ आया भाई? क्लियर है? ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है, इंट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है, ठीक है। <clears throat> देखिए डियर स्टूडेंट्स, कुछ एग्जांपल्स लिखे हैं मैंने ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव के। The boy flies a kite, the boy flies a kite, क्या बच्चा उड़ाता है? क्या आंसर निकल के आ रहा है? काइट को उड़ा रहा है। बर्ड्स फ्लाई, पक्षी उड़ते हैं। रिप्लाई आ रहा है क्या? क्या उड़ते हैं? पक्षी है वो क्या उड़ते हैं? समझ नहीं है ना कोई भी रिप्लाई। उसके बाद में ही रिंग्स द बेल, वह घंटी बजाता है। <clears throat> रिंग्स कैलरी है ऑब्जेक्ट। द ट्री ग्रोज, पेड़ उगते हैं, ग्रो होता है, वृद्धि होती है, बट क्या होती है? पेड़ ग्रो, क्या ग्रो करते हैं ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है। तो ध्यान रखना ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब का अच्छा एग्जाम्पल। ओके, अब हम बात करेंगे ऑब्जेक्ट की। अब हम बात करेंगे ऑब्जेक्ट की बात करेंगे। आप वर्ब से क्वेश्चन करोगे व्हाट से और होम से। किससे करोगे? व्हाट से, होम से। इन दो से आप क्वेश्चन करोगे, जो रिजल्ट निकल के आएगा दैट इज कॉल्ड ऑब्जेक्ट। कैसे? जैसे मैं आपको ये कहूं, हमारा जो एक सिंपल सी बात है, ऑब्जेक्ट होता है ना दो प्रकार का होगा। कौन सा? एक होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, एक क्या होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, दूसरा होगा Indirect object. Dear students, आपको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहचानने का एक सिंपल सा तरीका यही है कि किसी भी वर्ब का उसके ऊपर डायरेक्ट असर पड़े तो वह डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहलाता है। जैसे मैं ये लिखूं, he wrote a letter, he wrote a letter, तो यहां पर उसने क्या लिखा? What, what he wrote, he wrote a letter, तो ये वाला ऑब्जेक्ट हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? अब इसके ऊपर हम इसको भी डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बोलते हैं, बिकॉज वर्ब का सीधा असर, डायरेक्ट असर पड़ रहा है उसकी। दूसरी बात, जैसे कि मैं आपको ये कहूं, <clears throat> जो हमारी verb, okay guys, dear students, यहां क्या हो रहा है? ऑब्जेक्ट, फिर मैंने कुछ sentence लिखे हैं, इनको sentence में हम पहचानेंगे कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को कैसे पहचाना। मैंने क्या कहा कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट जिस पे सीधा असर पड़े, जिस पे डायरेक्ट वर्ब का डायरेक्ट असर पड़े, उसको हम क्या बोलेंगे? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बोलेंगे। क्लियर है? ओके, हम बात करते हैं डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। देखिए अब इस sentence में बात आती है हमारी, the teacher asked me a question. ये क्या हो गया? ये क्या हो गया? सब्जेक्ट। ये क्या हो गया? वर्ब। ये क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। ये क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। अब इसका टीचर आस्क्ड, टीचर ने पूछा क्या, सीधा डायरेक्ट असर किस पे पड़ रहा है? क्वेश्चन पे पड़ रहा है, तो ये क्या हो गया? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। मैंने बोला है कि जिसका डायरेक्ट असर पड़े वह डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा। He teaches them English, he teaches English, तो सीधा असर किस पे आ गया? English पे। English कौन सा ऑब्जेक्ट हो गया? डायरेक्ट। और जो बच गया वो इनडायरेक्ट, बच गया वो indirect. He told her a story, he told her a story, तो ए स्टोरी क्या हो गया? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। और क्या हो गया? हर क्या हो गया? Indirect object. फिर मैंने लिखा my father brought me a cycle, a cycle क्या हो गया? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। ये क्या हो गया? इनडायरेक्ट। आई सेंट हिम क्या हो गया? इनडायरेक्ट। ए मैसेज क्या हो गया? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। क्लियर है भाई, समझ आया? ओके, उसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट आता है वो आता है कॉम्प्लीमेंट। क्या आ गया? देखिए कॉम्प्लीमेंट होता है वो नाउन भी हो सकता है, वह प्रोनाउन भी हो सकता है और वह एडजेक्टिव भी हो सकता है। यानी कि जो कॉम्प्लीमेंट होगा वह नाउन भी बन सकता है, वह प्रोनाउन भी बन सकता है और वह एडजेक्टिव भी बन सकता है। देखिए एक तो सीधी सी बात यह है कि आप किसी चीज से व्हाट से क्वेश्चन करोगे, मैं ये लिखूं आई have a pen, I have a pen, और वैसे मैं लिखा I am a student. Clear है? कॉम्प्लीमेंट जो होता है वो कह रहा है कि आई हैव ए पेन। आप जो वर्ब होती है उससे व्हाट से क्वेश्चन करोगे, आई हैव व्हाट, जवाब निकल के जो आएगा वह क्या होगा, ऑलमोस्ट ऑब्जेक्ट होगा। फिर आप लोग बात करोगे कि I am a student, what I am, अगर, अगर क्वेश्चन बनाते हो, लेकिन उसमें एक सिंपल सी चीज ध्यान में रखने वाली बात वही है कि इसको बराबर करके देखिए, इसको बराबर करके देखोगे आई है वो पेन नहीं हो सकता ना, आई है वो पेन नहीं हो सकता ना, इसका मतलब ये क्या हो गया, इसका ऑब्जेक्ट हो गया। और आई जो है आप इसको बराबर करोगे, आई जो है वो एक स्टूडेंट हो सकता है ना, तो जो हो सकता है यानी कि जो उसके इक्वल होगा, जो सब्जेक्ट के इक्वल होगा वह क्या कहलाएगा, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, यानी कि कॉम्प्लीमेंट कहलाएगा। हम बात करते हैं कि कॉम्प्लीमेंट की, कॉम्प्लीमेंट होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, एक क्या हो गया सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, दूसरा हो गया ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और दूसरा ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। जो सब्जेक्ट के बारे में बताता है वह सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होगा, जो ऑब्जेक्ट के समान हो गया यानी कि ऑब्जेक्ट के बारे में कुछ बताएगा तो वह क्या हो गया, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया। अब हम इनके बारे में डिफरेंस करेंगे, इनको देखेंगे। आपको ध्यान में रखना है कि जैसे कि मैं कहूं कि he is a doctor, he is a doctor, तो यहां पर जो है ही डॉक्टर है वो ही है, डॉक्टर है वो क्या है, ही है। इसका मतलब वह यह इस सब्जेक्ट के क्या हो गया, इस, अ, यानी कि प्रोनाउन के पैरेलल हो गया, तो यानी कि कॉम्प्लीमेंट कौन हुआ, हमारा प्रोनाउन हुआ। कौन सा कॉम्प्लीमेंट हुआ, सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट हुआ। क्लियर है, समझ आया? यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि कॉम्प्लीमेंट होता है वो दो प्रकार का होता है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता है, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता है। जो सब्जेक्ट के बारे में बताता है वह है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, जो ऑब्जेक्ट के बारे में बताएगा वह ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। अब मैं आपके सामने कुछ एक sentence लिखता हूं, देखिए उसको हम पहचानेंगे, sentence से पहचानेंगे हम। ओके डियर स्टूडेंट्स, जैसे मैंने sentence लिखा है उसमें आपने क्या देखा कि हमारा जो कॉम्प्लीमेंट है वो दो प्रकार का होता है, यानी कि जो सब्जेक्ट के पैरेलल होगा वह है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, जो ऑब्जेक्ट के पैरेलल होगा वह है ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, जैसे मैंने लिखा कि ही इज, एक चीज का ध्यान रखना, लिंकिंग वर्ब, ही जो is, am, are, was, were, ये क्या कहलाती है, लिंकिंग वर्ब कहलाती है, यानी कि सब्जेक्ट को अपने आगे जो है वो लिंक करती है। समझ आया? तो उनके बाद में जो है वो ऑलमोस्ट आपको कॉम्प्लीमेंट मिलेगा।
राइट। यहां मैंने क्या बोला कि he is a teacher, complement क्या हुआ भाई? टीचर कौन है? ही। तो यहां पर ए टीचर, टीचर जो है वो नाउन है। मैंने क्या कहा था कि कॉम्प्लीमेंट है वो नाउन हो सकता है, प्रोनाउन हो सकता है, एडजेक्टिव हो सकता है। यहां पर क्या हो गया? इन्फिनिटिव भी हो सकता है। काफी सारी डिटेल्स में अपन अब देखेंगे उनको बाद में, लेकिन पहले इतना देखते हैं कि <clears throat> कॉम्प्लीमेंट क्या हो सकता है। तो यहां मैंने क्या बोला? Subject complement, object complement. यहां सब्जेक्ट जो है टीचर है, इसका इससे पैरेलल हो रहा है, यानी कि इसके वह है, इसके समान है। क्लियर है? उसके बाद में Tom became rich, Tom became rich, object नहीं है। कभी आप सोचो रिच होता है वो एडजेक्टिव होता है, तो वह क्या बन गया? धनवान बन गया। तो यहां पर धनवान कौन? टॉम। धनवान कौन? टॉम है, इसलिए वह टॉम को क्या कर रहा है? क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए वह क्या हो गया? कॉम्प्लीमेंट हो गया। फिर मैंने लिखा ही सीम्स टायर्ड। टायर्ड क्या हुआ भाई? पार्टिसिपल। पार्टिसिपल कौन सा? Past participle. तो पार्टिसिपल भी क्या हो सकता है? कॉम्प्लीमेंट हो सकता है। मैंने आपको पहले जो videos है हमारे उसमें बताया था कि पार्टिसिपल हमेशा एडजेक्टिव होता है। क्लियर है? दे मेड हिम किंग। यहां पर ये ऊपर सारे के सारे क्या हैं? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हैं। अब नीचे बात क्या आती है? Object complement. They made him, यहां पे किंग कौन है? हिम है। किंग कौन है? हिम है। ये क्या हो गया भाई? सब्जेक्ट का हो गया, ये यहाँ पे वर्ब हो गई, ये यहाँ पे <coughs> ऑब्जेक्ट हो गया, और ये इसका क्या हो गया? कॉम्प्लीमेंट हो गया। देखिए यहाँ ये जो ऑब्जेक्ट है वो इसके पैरेलल है, इसके पैरेलल है, तो ये क्या हुआ? कॉम्प्लीमेंट हुआ। Tom painted the house, object है द हाउस, ओके। यहाँ पे ग्रीन, हाउस कैसा है? ग्रीन है, यानी कि उसके पैरेलल है, तो यहाँ पर ये जो ग्रीन है वो क्या हो गया? कॉम्प्लीमेंट हो गया। उसके बाद में वी फाउंड हिम स्लीपिंग, देखिए ये जो स्लीपिंग है, ये स्लीपिंग जो है वो क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। कौन सा कॉम्प्लीमेंट है? ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। क्लियर हुआ? उसके बाद में <coughs> द जज ऑर्डर्ड हिम टू बी पनिश्ड, यहां पे ये इन्फिनेटिव हो गया, ये क्या हो गया? इन्फिनेटिव हो गया, इसलिए यहां ये इन्फिनेटिव है, ये कॉम्प्लीमेंट है, यानी कि हिम, इसको क्या किया है? पनिश्ड किया है, इसको क्या किया है? पनिश्ड किया है। ठीक है। द जज ऑर्डर्ड हिम, यहां पे ये क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया, ये क्या हो गया? वर्ब, ये ऑब्जेक्ट, ये वाला क्या हो गया? कॉम्प्लीमेंट हो गया। क्लियर है? कॉम्प्लीमेंट दो प्रकार का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। जो सब्जेक्ट के पैरेलल होता है वह सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होगा, जो ऑब्जेक्ट के पैरेलल होगा वह क्या होगा? जैसे कि मैं एक sentence यहां पर लिखूं कि ही made me laugh, he made me laugh, उसने मुझे हंसाया। ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, ये बियर इन्फिनेटिव है, बट यहाँ किसका काम कर रही है, सब्जेक्ट हो गया, यहाँ वर्ब हो गया, यहाँ ऑब्जेक्ट हो गया, और ये क्या हो गया, कॉम्प्लीमेंट हो गया। कौन सा कॉम्प्लीमेंट, मी, इसके पैरेलल है, यानी कि मी है वह क्या है, खुशमिजाज है, वह हंसता हुआ है। इट मीन्स जैसे कि ही, यहाँ पर मैं लिखूं he made me happy, he made me happy, उसने मुझे खुश किया। तो यहाँ पर क्या हुआ भाई, ये हैप्पी कौन है, मी है, तो यहाँ पे ये कॉम्प्लीमेंट हो गया और ये क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, इसलिए ये वाला कौन सा कॉम्प्लीमेंट हो गया, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया। क्लियर है, समझ आया? ओके डियर स्टूडेंट्स, कुछ मैंने सेंटेंसेस लिखे हैं, अ, उनको, उनमें हम आइडेंटिफाई करते हैं कि, अ, स-, अ, जो कॉम्प्लीमेंट है और ऑब्जेक्ट है, हाउ टू आइडेंटिफाई। ओके, तो यहाँ मैंने लिखा I gifted him a pen, क्या ये कॉम्प्लीमेंट है? Can you guess? नो। ये जो है आई गिफ्टेड हिम पेन, ये क्या हो गया, सब्जेक्ट, ये क्या हो गया, वर्ब, ये क्या हो गया, ऑब्जेक्ट, और ये भी क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, क्योंकि <clears throat> ये इसके पैरेलल नहीं है। पैरेलल नहीं है इसका मतलब क्या है, ऑब्जेक्ट है। मैंने क्या कहा था कि कॉम्प्लीमेंट को पहचानने के लिए सब्जेक्ट हो चाहे ऑब्जेक्ट हो, उसके पैरेलल होना जरूरी है। समझ आएगा इस कैसे? I made him boss, boss कौन है, हिम है, हिम के पैरेलल क्या है, बॉस। तो इसका मतलब ये कॉम्प्लीमेंट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये वर्ब है, और ये क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। Is it clear? My job subject हो गया, इज लिंकिंग वर्ब आया ना, लिंकिंग वर्ब मैंने क्या कहा था, कॉम्प्लीमेंट, अपने आगे कॉम्प्लीमेंट ले रही है। To send money to them, to send money to them, उनको पैसे सेंड करना क्या है, जॉब है। ये इसके पैरेलल है, ये इसके इक्वल है, समझ आया? इसलिए ये कॉम्प्लीमेंट हो गया, सब्जेक्ट हो गया, वर्ब हो गया, और ये क्या हो गया, कॉम्प्लीमेंट हो गया। क्लियर है? अच्छे से क्लियर हो गया ना कि कॉम्प्लीमेंट क्या होता है। सी स्टैंड्स फॉर कॉम्प्लीमेंट। अच्छे से मैंने इसको क्लियर किया है। अब आगे ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो हमारी आती है बात वो किस पे आती है, एडवर्बियल पे आती है। Adverbial, A stands for adverbial. देखिए एक होता है एडवर्ब, फिर होता है एडवर्ब Phrase, फिर होता है एडवर्बियल होता है। देखना एडवर्ब क्या होता है, जैसे always, daily, often, usually, generally, seldom, इस तरह से एक जो एडवर्ब का वर्ड होगा वह क्या कहलाएगा, एडवर्ब कहलाएगा। एडवर्ब Phrase क्या होता है, मैंने Phrase क्या बताया था कि Phrase is a group of word which is in, uh, incomplete, which is incomplete, that can not be complete, okay, that can not be completed. यहां पर देखिए मैंने क्या लिखा है, मैंने क्या बताया था कि इन द स्कूल, मैंने लिखा कि ही, ही lives in the school. यहां पर इन द स्कूल है वो क्या है, एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, और एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स क्या कहलाता है, Phrase कहलाता है। तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि how, okay, why, when, where, how often, ठीक है, how often, उसके बाद में how often, how much, ठीक है, how much, उसके बाद में वाई, इनका आपको रिप्लाई मिलता है, इनका आपको रिप्लाई मिलता है, जो रिजल्ट निकल के आएगा, जो आंसर निकल के आएगा, उनको हम क्या बोलेंगे, एडवर्बियल बोलेंगे उनको। समझ आया? जैसे मैं यहां पे कहूं कि ही केम here by बस, ठीक है भैया, मैंने बोला कि ही केम here by बस, ये आपका element of sentence के अंदर, Parts of sentence के अंदर ये क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, ये क्या हो गया, वी हो गया, हेयर क्या है भाई, वेयर, रिप्लाई किसका दे रहा है, वेयर का दे रहा है, तो यहाँ पे ये वाला और बाय बस किसका जवाब दे रहा है, हाउ का, कैसे आया, बाय बस, तो ये भी क्या हो गया, एडवर्बियल हो गया, ये भी क्या हो गया, एडवर्ब हो गया, इनको मिला के पूरा का पूरा ये क्या हो गया, एडवर्बियल हो गया। एडवर्बियल मैंने क्या बोला था, इसके अंदर एडवर्ब भी होता है और एडवर्ब Phrase भी होता है, पूरा दोनों का जो ग्रुप होता है उसको हम क्या बोलेंगे, एडवर्बियल बोलेंगे। अब मैं आपके लिए कुछ सेंटेंसेस लिखता हूं, उनसे हम पहचानेंगे। अभी मैंने ध्यान रखना, जो एडवर्ब को पहचानने का तरीका क्या हो गया, हाउ से रिप्लाई मिलेगा, व्हेन से, आई गॉट अप, जैसे मैं लिखूं I got up at five A M, at five A M, तो यहां पर ये क्या हो गया, एडवर्बियल हो गया। ये क्या हो गया, सब्जेक्ट, ये क्या हो गया, वर्ब, और ये क्या हो गया, एडवर्बियल हो गया। क्लियर हुआ? एडवर्बियल में how, when, where, how often, how much, why, इसका आपको रिप्लाई मिलेगा। क्लियर है? अब देखते हैं आगे सेंटेंसेस में देखते हैं। जैसे गाइस मैंने एक sentence लिखा है, मैंने लिखा है कि he sang a song yesterday in the hall beautifully. तो सबसे पहले तो ये देखिए, ये वाला क्या है, सब्जेक्ट है, ये क्या है, वर्ब है, और ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। यस्टरडे किसका रिप्लाई दे रहा है, व्हेन। इन द हॉल किसका रिप्लाई दे रहा है, वेयर, और यहां ब्यूटीफुली किसका रिप्लाई दे रहा है, हाउ। क्लियर है? अब आपको ये देखना है, एक छोटी सी इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं आपको मैं, कि इसके अंदर एक होता है एम पी टी, यानी कि एडवर्ब ऑफ मैनर। इसका जो एडवर्ब्स होती हैं, यहाँ पर जो एडवर्बियल होती हैं, एडवर्ब होती है, उनका सीक्वेंस जो होता है ना, वो सबसे पहले क्या होता है, एम पी टी। क्या होगा, एम पी टी होगा। यानी कि एम पी टी का मतलब क्या हो गया, सबसे पहले एडवर्ब ऑफ मैनर आएगी, फिर एडवर्ब ऑफ प्लेस आएगी, फिर एडवर्ब ऑफ टाइम। यहाँ टी स्टैंड फॉर टाइम, ठीक है, पी फॉर प्लेस और एम फॉर मैनर, ये हो गया। तो यहां पर सबसे पहले मैनर, मैनर किसका जवाब देगी, हाउ। तो यहां पे कैसे गया, उसने ब्यूटीफुली गाया। तो यहां ये sentence जो है वो इनकरेक्ट हो गया। ये sentence क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। कैसे हुआ इसमें, ही sang a song beautifully, ठीक है, ब्यूटीफुली। फिर क्या हो गया, प्लेस कहां, in the hall, in the hall. फिर क्या हो गया, टाइम, कब, यस्टरडे, यस्टरडे। क्लियर है भाई, समझ आया? यानी कि हमारा जो एडवर्बियल जो है उसका सीक्वेंस क्या होगा, एम पी टी। ऐसे आपको ध्यान रखना है। कई बार sentence इस तरह से देके आपसे एरर भी पूछ लेता है, स्पेशली फॉर डिफेंस में पूछता है, बैंकिंग सेक्टर में पूछता है, एसएससी में पूछता है, ठीक है। उसके बाद में देखिए हमारी जो बात आती है, देखिए उसके बाद में हमारा नेक्स्ट जो sentence आता है वो क्या आता है, I went twice Shimla last year. अब इसका जो सीक्वेंस होगा, सीधी सी बात है, ये क्या हो गया सब्जेक्ट, ये क्या हो गया वर्ब, ये क्या हो गया एडवर्ब, ये क्या हो गया एडवर्ब ऑफ प्लेस, और ये क्या हो गया adverb of, uh, time, when, when का रिप्लाई मिल रहा है। अब देखो इसमें क्या होगा, पी एफ टी, इसका जो सीक्वेंस होगा वो P F T, frequency, F stand for frequency, T for time, P for place. तो यहां पर ये जो सही sentence होगा, I went Shimla, I went Shimla, फिर आ गया frequency twice, twice last year, last year यानी कि टी फॉर टाइम। क्लियर हुआ? ये एक एडवर्बियल का सीक्वेंस होता है। क्लियर है गाइस? मैंने कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, उसको हम थोड़ा सा आइडेंटिफाई करते हैं। मैंने लिखा है the committee declared him the winner. तो ये कैसा sentence हुआ? द कमिटी सब्जेक्ट हो गया, डिक्लेयर्ड वर्ब हो गई, हिम ऑब्जेक्ट हो गया। अब विनर कौन है? विनर कौन है, किसके इक्वल हुआ ये? इस हिम के इक्वल हुआ। इसका मतलब ये क्या हुआ, इक्वल हुआ तो कॉम्प्लीमेंट हो गया। समझ आया? तो ये वाला sentence किस पैटर्न का हो गया, SVOC। ये क्या हो गया, SVOC। उसके बाद में आता है द व्हाइट रोज, ये सब्जेक्ट हो गया, लुक्स वर्ब हो गई, हाउ कैसा दिखता है, ये दिखता है कॉम्प्लीमेंट हो गया, बिकॉज द व्हाइट जो रोज है उसके इक्वल यहां पर बता रहा है। उसके बाद में ही क्या हो गया, ये वाला क्या हो गया भाई, सब्जेक्ट के बाद में S V C, S V C का हो गया। He taught me Hindi, what सीधा क्या पड़ रहा है, इस पे असर पड़ रहा है हिंदी पे, ये क्या हो गया, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, यानी कि ये वाला डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, ये वाला इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। इसका मतलब S V O O, S V O O. अब आ रहा है ही हैज डोनेटेड, सब्जेक्ट हो गया, वर्ब हो गया, हिज आईज डोनेट किया है उसने, व्हाट डोनेट किया है उसने, हिज आईज, ये क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। इसका मतलब क्या हुआ, S V O. Okay guys, video अच्छा लगे शेयर करना, हमने बहुत ही इंटरेस्टिंग चीजें पढ़ी हैं, आप एक बार वीडियो को पूरा जरूर देखना। Thank you, thank you again.